हेलो फ्रेंज आपका भी फेसव अकाउंट लॉक हो चुका है एंड आप अनलोक आने के लिए काफी प्रोसेस ट्राइक है लिए काफी वीडियोज देख लिए यूटुपर वट आपके अकाउंट में कंफर्म यूर अडेंटी की जगह पर कोई भी गेट अकोड ऑन यूर फो प्रोस्ट हो जाता है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप कैस तरह से अपने अकाउंट में केटा कोड ऑफशन लेकि आ सकते हो या फिर केटा कोड ऑफशन किस तरह से चेंज कर सकते हो ठीक है एंड जिन लोग ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राब न काना कि आपके कांट में फिर आप अब या नहीं मिला आप क्या चाहते हूं चैंज करेंब ने को प्लिक करिंग इंगे इतना आपको पता है ज्यसे went along यूर अटेंटी इस तरह का प्रॉब्लम आपको देखने को मिल जाता है यहां पर आप get a code option कैसे लेके आ सकते वो भी वीडियो को लाइश्ट में आपको पता चल जाएगा उससे पहले आपको अगर get a code option आ जाता है आप लोग यहां पर टाइप कर देना कुछ भी अपने मन से टी के six letters के यह बार बार आप लोगो ने रिसेंड कोड वाले option पर क्लिक करना एंड तीन से चार बार इस तरह से आप लोगो ट्राय करना तो आपका get a code on your phone number वाला option गायब हो जाएगा इसी तरह से अगर आपके पास कोई दूसरा option आ रहा है जिससे get a code वाई email और आपके पास email नहीं है तो आप लोग ने code send के option पर क्लिक करके और रेंडम सा five and six letter का code यहां पर बार बार टाइप करना फोर से five time यह आप लोग टाइप कर सकतो और recent code के option पर क्लिक करते जाना और code को अपने मन से टाइप करते जाना इस तरह से करोगे तो आपके सामने यह get a code option जो आ रहे हैं वो आ यहां से सो होना बंद हो जाएंगे एंड कुछ देर के लिए आपके यहां से option skype हो जाएंगे ठीक है यह सब आप करने से आपके account में new option आ जाता है जैसे अब इस account में ना तो number pass में था ना email pass में थी ठीक है तो हमने दोनों option यहां पर block कर दिये तो अब यहां पर इस account में मिलेगा हम को date of worth वाला option जो कि हमें पता है हम यहां easily से यहां पर enter करके account को unlock कर देंगे ठीक है जैसे ही आप लोग इस तरह से options को block करवा देते हो तो आप लोगों ने two or three hours के लिए अपने account को log out कर देना है and again अपने account को login करना है two hours वाद एंड यहां पर चेक करना है जो option आपकी में नह data worth वाला option देखने को मिल चुका है इस तरह से आप भी अपने account में कोई another option change कर सकते हो जो अब मैं अपने account को कर लेता हूं unlock उसके लिए मुझे data worth को करना होगा enter जो भी data worth है उसको करते थे enter and आप लोगों को जाना है confirm your identity की जगह पर data code option किस तरह से लिए तो उसके लिए आप उसको बोच करके उस वीडियो का जो प्रोसेस है उसको फॉलो करोगे तो 100% आपके account में get a code वाला option अवैलवाल हो जाएगा ठीक है या फिर आपको कोई भी confusion हो तो आप मुझे वीडियो को नीचे comment section में comment करके बताए या फिर आपको अपना account जो की lock उच्छों काफी time से प्रोवाइड कर रखा है तो आप contact कर सकतो आपका account unlock हो जाएगा सिर्फ one day के अंदर अगर आपको अब ये वीडियो फसल नहीं तो वीडियो को लाइक करके comment करके जरूर जाए